हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं शिवम कुमार और आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल BSA Tricky Classes। तो फ्रेंड्स, आज की इस क्लास में डिस्कस करने वाले हैं आपके साथ में आपके लिए भारत के प्रमुख मंदिर से संबंधित कुछ बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न। तो फ्रेंड्स, मंदिरों से संबंधित क्वेश्चंस को हम डिस्कस करेंगे तो बहुत ही इंपॉर्टेंट आपकी क्लास होने वाली है। क्वेश्चंस आपके हर एग्जाम में पूछे जाते हैं, तो पूरी क्लास में आपको केवल इंपॉर्टेंट टेम्पल्स इंडियन या इंपॉर्टेंट इंडियन टेम्पल्स से ही रिलेटेड क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, शुरू करते हैं आज की क्लास को और देखते हैं आज का पहला क्वेश्चन। अगर आपको क्लास अच्छी लगे, पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, बट इससे पहले आप सब लोग अपने क्लास को एक बार शेयर ज़रूर कर दें। ओके, तो फ्रेंड्स, आपका पहला क्वेश्चन है कि नटराज मंदिर निम्न में से किस राज्य में स्थित है? तो आपका पहला फ्रेंड्स क्वेश्चन आपके सामने है, दिल्ली, कर्नाटक, तमिलनाडु, केरल। फटाफट से क्वेश्चन डिस्कस करेंगे, बताइए नटराज मंदिर कहाँ पर है? तो इस क्वेश्चन में जिनका भी आंसर ऑप्शन नंबर सी आया हुआ है, बिल्कुल सही उत्तर है उनका, तमिलनाडु। ठीक है, तो फ्रेंड्स इस क्वेश्चन का राइट आंसर हमारा ऑप्शन सी होगा। चलिए अगला क्वेश्चन दिया गया कि बृहदेश्वर मंदिर निम्न में से किस शहर में स्थित है? चलिए फटाफट से ऑप्शंस पढ़िए, बताइए। तो बृहदेश्वर मंदिर कहाँ पर? तंजौर में है, जिनका भी आंसर फ्रेंड्स ऑप्शन सी आ रहा है वो इस क्वेश्चन के लिए बिल्कुल सही आंसर है। तो बृहदेश्वर मंदिर तंजौर में स्थित है, ये आप याद रखेंगे। ओके, चलिए हम देखते हैं इस क्लास का अगला प्रश्न। अगला प्रश्न, रथ मंदिर निम्न में से किस शहर में स्थित है? तो भुवनेश्वर, पुरी, महाबलीपुरम या कोणार्क। बताइए रथ मंदिर। तो फ्रेंड्स रथ मंदिर किस राज्य में है? ऑप्शन सी महाबलीपुरम। ठीक है फ्रेंड्स, जिनका भी आंसर इस क्वेश्चन में ऑप्शन नंबर सी आ रहा है, बिल्कुल सही उत्तर है। तो रथ मंदिर किस शहर में स्थित है? तो यह महाबलीपुरम में स्थित है। जिनका भी आंसर इस क्वेश्चन में ऑप्शन सी आया हुआ है वो इस क्वेश्चन में बिल्कुल सही उत्तर है, महाबलीपुरम। क्लियर। चलिए हम देखते हैं इस क्लास का फ्रेंड्स फटाफट से अगला क्वेश्चन। अगला प्रश्न, कंदरिया महादेव मंदिर निम्न में से किस राज्य में स्थित है? तो आंध्र प्रदेश, अरुणाचल प्रदेश, उत्तर प्रदेश या मध्य प्रदेश। मतलब कंदरिया महादेव मंदिर किस राज्य में स्थित है? इस क्वेश्चन का right answer option number D हो जाएगा, मध्य प्रदेश। ठीक है, तो कंदरिया महादेव मंदिर मध्य प्रदेश राज्य में स्थित है। जिनका भी आंसर इस क्वेश्चन के लिए ऑप्शन नंबर डी आ रहा है, बिल्कुल सही उत्तर है उनका। ठीक है, मध्य प्रदेश। चलिए अगला प्रश्न, सबरीमाला मंदिर निम्न में से किस राज्य में स्थित है? तमिलनाडु, केरल, महाराष्ट्र, कर्नाटक। बताइए तो सबरीमाला मंदिर किस राज्य में स्थित है बताइए। चलिए सबरीमाला मंदिर कहाँ पर है? तो इस क्वेश्चन का right answer friends option number B हो जाएगा, केरल। ठीक है, तो सबरीमाला मंदिर केरल राज्य में स्थित है। जिनका भी आंसर इस क्वेश्चन के लिए ऑप्शन नंबर सी आ रहा है वो हमारा इस क्वेश्चन में बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ठीक है, केरल। चलिए हम देखते हैं इस क्लास का अगला क्वेश्चन। अगला प्रश्न है फ्रेंड्स कि अंकोरवाट मंदिर निम्न में से किस देश में स्थित है? चलिए नेपाल, कंबोडिया, बांग्लादेश, इंडोनेशिया। चलिए तो ये इंडिया से बाहर का मंदिर है, भारत से बाहर का मंदिर है। अब बताइए अंकोरवाट मंदिर का किस देश में है? चलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर अगर आपने चुना है friends option number B Cambodia बिल्कुल सही आंसर है। चलिए तो डियर फ्रेंड्स इस क्वेश्चन में हमारा right answer option number B हो जाएगा, कंबोडिया। ओके, चलिए अगला प्रश्न बहुत ही आसान है कि केदारनाथ मंदिर निम्न में से किस राज्य में है? तो ये उत्तराखंड राज्य में है, ऑप्शन डी, जिसको देख पढ़ने की आवश्यकता ही नहीं, इतना आसान सा क्वेश्चन है। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है फ्रेंड्स कि तिरुपति बालाजी मंदिर निम्न में से किस राज्य में स्थित है? चलिए बताइए। तो ऑप्शन है आपके तेलंगाना, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, केरल। बताइए फ्रेंड्स फटाफट से, तिरुपति बालाजी मंदिर किस राज्य में स्थित है? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा option number C Andhra Pradesh. Okay, जिनका भी आंसर इस क्वेश्चन के लिए ऑप्शन नंबर सी आया हुआ है, वेरी गुड। चलिए हम देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न, मीनाक्षी मंदिर निम्न में से किस राज्य में स्थित है? तेलंगाना, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश या केरल? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा option number B Tamil Nadu. Clear? तो मीनाक्षी मंदिर तमिलनाडु में स्थित है, याद रखिएगा। चलिए देखते हैं इस क्लास का फ्रेंड्स हम अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, अमरनाथ मंदिर निम्न में से किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में स्थित है? तो लद्दाख, उत्तराखंड, जम्मू कश्मीर, पुदुचेरी। बताइए अमरनाथ मंदिर किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में है? चलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा friends option number C Jammu Kashmir. तो अमरनाथ मंदिर जम्मू कश्मीर में स्थित है, जिनका भी आंसर ऑप्शन नंबर सी आ रहा है वो हमारा इस प्रश्न में बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, जम्मू कश्मीर। ठीक है, चलिए हम देखते हैं इस क्लास का फ्रेंड्स फटाफट से अगला क्वेश्चन।
अगला प्रश्न, शुक्रेश्वर मंदिर निम्न में से किस राज्य में स्थित है? तो असम, उत्तराखंड, बिहार या उत्तर प्रदेश। बताइए फ्रेंड्स कि शुक्रेश्वर मंदिर, तो शुक्रेश्वर मंदिर किस राज्य में स्थित है? चलिए इस क्वेश्चन में जिनका भी answer friends option number A आ रहा है, बिल्कुल सही उत्तर है उनका। तो शुक्रेश्वर मंदिर असम में स्थित है। कहाँ पर है फ्रेंड्स? ये असम राज्य में स्थित है, याद रखेंगे। चलिए अगला क्वेश्चन फिर से बहुत ही आसान आ गया है कि बद्रीनाथ मंदिर निम्न में से किस राज्य में स्थित है? तो यह उत्तराखंड राज्य में स्थित है, ठीक है। चलिए अब अगला प्रश्न फ्रेंड्स आपके सामने कि सास बहू मंदिर किस राज्य में स्थित है? तो दोस्तों क्या आप जानते हैं? तो आप लोगों में से कौन बता सकता है कि सास बहू मंदिर किस राज्य में स्थित है? आपके ऑप्शन है राजस्थान, गुजरात, उत्तर प्रदेश या फिर उत्तराखंड। तो ये राजस्थान में स्थित है। जिनका भी आंसर इस क्वेश्चन के लिए ऑप्शन नंबर ए आया हुआ है, बिल्कुल सही उत्तर है। तो फ्रेंड्स सास बहू मंदिर राजस्थान में स्थित है। ओके, तो जिनका भी आंसर इस क्वेश्चन में ऑप्शन नंबर ए आया है, वेरी वेरी गुड। चलिए हम देखते हैं इस क्लास का फ्रेंड्स फटाफट से अगला प्रश्न। अगला प्रश्न, ब्रह्मा जी का मंदिर निम्न में से किस शहर में स्थित है? तो अजमेर, पुष्कर, जयपुर, जोधपुर। तो राजस्थान के किस जो है शहर में ब्रह्मा जी का मंदिर स्थित है, बताइए। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा friends option A Pushkar. Okay, जिनका भी आंसर ऑप्शन ए आ रहा है, वेरी गुड। चलिए अगला प्रश्न दिया गया कि मामल्लपुरम या महाबलीपुरम मंदिर किस राज्य में स्थित है? तेलंगाना, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश में केरल। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी तमिलनाडु। तो मामल्लपुरम या महाबलीपुरम मंदिर ये तमिलनाडु राज्य में स्थित है, याद रखेंगे। चलिए अगला प्रश्न, माता वैष्णो देवी मंदिर निम्न में से किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में स्थित है? तो उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश, जम्मू कश्मीर या मध्य प्रदेश। तो माता वैष्णो देवी मंदिर किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में स्थित है, बताइए। इस क्वेश्चन का right answer friends option number C हो जाएगा, जम्मू कश्मीर। ठीक है, तो माता देव माता वैष्णो देवी मंदिर जो है जम्मू कश्मीर राज्य में स्थित है। जिनका भी आंसर ऑप्शन नंबर सी आ रहा है, बिल्कुल सही उत्तर है उनका। चलिए हम देखते हैं इस क्लास का अगला प्रश्न।
अगला प्रश्न है, बाबा बैद्यनाथ मंदिर निम्न में से किस राज्य में स्थित है? तो बिहार, उत्तराखंड, झारखंड या हिमाचल प्रदेश। तो बाबा बैद्यनाथ मंदिर किस राज्य में स्थित है बताइए। इस क्वेश्चन का right answer option number C हो जाएगा, झारखंड। ठीक है, तो बाबा बैद्यनाथ मंदिर ये झारखंड राज्य में स्थित है, जिनका भी आंसर ऑप्शन सी आ रहा है, वेरी गुड। ठीक है, चलिए देखते हैं इस क्लास का अगला क्वेश्चन। तो अगला क्वेश्चन है कि काशी विश्वनाथ मंदिर निम्न में से किस राज्य में स्थित है? आपके ऑप्शंस हैं राजस्थान, गुजरात, उत्तर प्रदेश या उत्तराखंड। बताइए कि काशी विश्वनाथ मंदिर, तो फ्रेंड्स काशी विश्वनाथ मंदिर किस राज्य में है बताइए। बहुत अच्छे, तो अगर आपने चुना है इसका answer friends option C Uttar Pradesh, तो बिल्कुल सही आंसर है। तो काशी विश्वनाथ मंदिर उत्तर प्रदेश राज्य में स्थित है, याद रखिएगा। चलिए हम देखते हैं इस क्लास का अगला प्रश्न। अगला प्रश्न, योगिनी मंदिर निम्न में से किस राज्य में स्थित है? तो उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश, जम्मू कश्मीर, मध्य प्रदेश। योगिनी मंदिर, तो योगिनी मंदिर किस राज्य में स्थित है? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा friends option number D, Madhya Pradesh. Clear, Yogini मंदिर किस राज्य में स्थित है? तो ये मध्य प्रदेश राज्य में स्थित है। जिनका भी आंसर इस क्वेश्चन के लिए ऑप्शन नंबर डी आ रहा है, वो हमारा इस प्रश्न में बिल्कुल सही उत्तर है। चलिए हम देखते हैं इस क्लास का अगला क्वेश्चन। अगला प्रश्न, कैलाश मंदिर निम्न में से किस राज्य में स्थित है? तो महाराष्ट्र, हिमाचल प्रदेश, पश्चिम बंगाल या मध्य प्रदेश। तो फ्रेंड्स बताइए कैलाश मंदिर, तो कैलाश मंदिर किस राज्य में स्थित है, कमेंट करें। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर हमारा ए, महाराष्ट्र। क्लियर, तो फ्रेंड्स कैलाश मंदिर किस राज्य में स्थित है? तो महाराष्ट्र में स्थित है। जिनका भी आंसर ऑप्शन नंबर हमारा ए आ रहा है वो इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही उत्तर है। ठीक है, तो कैलाश मंदिर महाराष्ट्र राज्य में स्थित है, याद रखेंगे। चलिए अगला प्रश्न, गंगोत्री मंदिर निम्न में से किस राज्य में स्थित है? तो राजस्थान, गुजरात, उत्तर प्रदेश या उत्तराखंड। मतलब गंगोत्री मंदिर, तो फ्रेंड्स गंगोत्री मंदिर किस राज्य में स्थित है, कमेंट करें। चलिए तो अगर हम बात करें इस क्वेश्चन के आंसर की, तो जिनका भी आंसर ऑप्शन नंबर डी आ रहा है उत्तराखंड, बिल्कुल सही आंसर है। ठीक है, तो गंगोत्री मंदिर उत्तराखंड राज्य में स्थित है। क्लियर, चलिए देखते हैं अगला प्रश्न।
अगला प्रश्न दिया गया उत्तरा अक्षर केदारनाथ मंदिर निम्न में से किस राज्य में स्थित है? तो उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश, जम्मू कश्मीर या फिर मध्य प्रदेश। तो बताइए केदारनाथ मंदिर किस राज्य में स्थित है? बहुत आसान प्रश्न है, ऑप्शन ए हो जाएगा सही। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न देखते हैं कौन बता पाएगा। चलिए बताइए कि श्रीपुरम गोल्डन मंदिर निम्न में से किस राज्य में स्थित है? चलिए बताइए फ्रेंड्स, तो तेलंगाना, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश या केरल। तो श्रीपुरम, तो श्रीपुरम गोल्डन टेम्पल या गोल्डन मंदिर किस राज्य में स्थित है? इस क्वेश्चन का right answer option number B हो जाएगा, तमिलनाडु। ठीक है, तो श्रीपुरम गोल्डन मंदिर ये तमिलनाडु राज्य में स्थित है। जिनका भी आंसर इस क्वेश्चन में ऑप्शन नंबर बी आ रहा है वो इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही उत्तर है। चलिए अगला प्रश्न, लोटस मंदिर निम्न में से किस राज्य में स्थित है? दिल्ली, कर्नाटक, तमिलनाडु या केरल। बताइए फ्रेंड्स कि लोटस मंदिर किस राज्य में स्थित है? चलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन नंबर हमारा ए हो जाएगा, दिल्ली। क्लियर, लोटस मंदिर किस राज्य में स्थित है? तो ये दिल्ली में स्थित है। जिनका भी आंसर इस क्वेश्चन के लिए ऑप्शन नंबर ए आ रहा है, वेरी गुड। ठीक है, लोटस मंदिर कहाँ पर स्थित है? दिल्ली में स्थित है। चलिए अगला प्रश्न है, गोल्डन मंदिर यानी कि स्वर्ण मंदिर निम्न में से किस शहर में स्थित है? आप सबको पता है गोल्डन टेम्पल अमृतसर में है। Option C is the right answer. ठीक है, चलिए अगला प्रश्न है, खजुराहो मंदिर किस राज्य में स्थित है? तो अगर हम बात करें खजुराहो की कि खजुराहो मंदिर किस राज्य में स्थित है, तो आपको याद रखना है खजुराहो टेम्पल्स ये है मध्य प्रदेश राज्य में। ठीक है, कहाँ पर है? एमपी में है, मध्य प्रदेश में है। क्लियर, तो ऑप्शन डी हमारा इस क्वेश्चन के लिए सही आंसर है। आप लोगों से हम रिक्वेस्ट करेंगे मेरे शेरों शेरनियों, प्लीज़ अपने क्लास को शेयर कर दीजिए। ठीक है, क्लास में मैक्सिमम स्टूडेंट्स आप लोग प्लीज़ लेकर के आइए, तो क्लास को प्लीज़ आप लोग शेयर कर दीजिए। चलिए हम देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, अक्षरधाम मंदिर कहाँ स्थित है? दिल्ली, कर्नाटक, तमिलनाडु, केरल। बताइए फ्रेंड्स कि अक्षरधाम मंदिर कहाँ पर स्थित है? इस क्वेश्चन का right answer option number A हो जाएगा हमारा आंसर दिल्ली। ठीक है, तो अक्षरधाम मंदिर कहाँ पर है? तो ये दिल्ली में स्थित है। जिनका भी आंसर इस क्वेश्चन के लिए ऑप्शन नंबर ए आ रहा है वो इस क्वेश्चन में हमारा बिल्कुल सही उत्तर है, दिल्ली। चलिए हम देखते हैं इस क्लास का फ्रेंड्स अगला प्रश्न।
अगला प्रश्न है, महाकालेश्वर मंदिर कहाँ स्थित है? तो उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश, जम्मू कश्मीर या मध्य प्रदेश? चलिए बताइए। तो महाकालेश्वर, तो महाकालेश्वर मंदिर कहाँ पर है? वेरी गुड, मध्य प्रदेश में। जिनका भी आंसर इस क्वेश्चन के लिए ऑप्शन नंबर डी आ रहा है, वेरी गुड। तो महाकालेश्वर मंदिर कहाँ पर स्थित है ये आपको याद रखना, ये मध्य प्रदेश राज्य में। चलिए अगला प्रश्न, सोमनाथ मंदिर निम्न में से किस राज्य में स्थित है? वेरी इजी क्वेश्चन। तो सोमनाथ मंदिर किस राज्य में स्थित है बताइए। चलिए वेरी गुड, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, गुजरात। तो सोमनाथ मंदिर गुजरात राज्य में है, जिनका भी आंसर ऑप्शन नंबर बी आ रहा है, वेरी वेरी गुड। चलिए हम देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न, लिंगराज मंदिर निम्न में से किस राज्य में स्थित है? तो तेलंगाना, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश या ओडिशा? बताइए। तो लिंगराज मंदिर कहाँ है? चलिए तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर अगर आपने चुना है ऑप्शन डी ओडिशा, बिल्कुल सही आंसर है। तो फ्रेंड्स लिंगराज मंदिर कहाँ पर है, किस राज्य में? तो ओडिशा राज्य में है। तो ऐसे में जिनका भी आंसर इस क्वेश्चन में फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर डी आ रहा है, वो इस क्वेश्चन का हमारा बिल्कुल सही उत्तर है। लिंगराज मंदिर ओडिशा राज्य में है। ओके, चलिए हम देखते हैं इस क्लास का अगला प्रश्न। अगला प्रश्न, दिलवाड़ा मंदिर निम्न में से किस शहर में स्थित है? तो अजमेर, पुष्कर, जयपुर या माउंट आबू? चलिए बताइए कि दिलवाड़ा, तो दिलवाड़ा मंदिर किस राज्य में है, किस शहर में है बताइए। तो अगर हम बात करें इस क्वेश्चन के आंसर की, तो फ्रेंड्स जिनका भी आंसर ऑप्शन नंबर डी आ रहा है माउंट आबू, बिल्कुल सही आंसर है। दिलवाड़ा मंदिर कहाँ पर है? माउंट आबू में है। ऑप्शन डी इस क्वेश्चन के लिए बिल्कुल सही आंसर है। चलिए हम देखते हैं इस क्लास का अगला प्रश्न। अगला प्रश्न, कामाख्या मंदिर निम्न में से किस राज्य में स्थित है? असम, उत्तराखंड, बिहार या उत्तर प्रदेश? बताइए फ्रेंड्स। कामाख्या, तो कामाख्या मंदिर किस राज्य में स्थित है बताइए। चलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन नंबर हमारा ए हो जाएगा, आंसर असम। ठीक है, तो कामाख्या मंदिर असम राज्य में है। जिनका भी आंसर इस क्वेश्चन के लिए ऑप्शन नंबर ए आ रहा है वो हमारा इस प्रश्न में बिल्कुल सही उत्तर है। चलिए हम देखते हैं इस क्लास का फ्रेंड्स अगला क्वेश्चन।
अगला प्रश्न, सिद्धि विनायक मंदिर निम्न में से किस राज्य में स्थित है? तो महाराष्ट्र, हिमाचल प्रदेश, पश्चिम बंगाल, मध्य प्रदेश। चलिए बताइए कि सिद्धि विनायक मंदिर निम्न में से किस राज्य में स्थित है? इस क्वेश्चन का right answer option number A हो जाएगा। जिनका भी answer friends option number A आ रहा है वो इस क्वेश्चन के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, ठीक है ना। सिद्धि विनायक मंदिर ये महाराष्ट्र में स्थित है। क्लियर। चलिए अगला प्रश्न है फ्रेंड्स की पद्मनाभ स्वामी मंदिर निम्न में से किस राज्य में स्थित है? तेलंगाना, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, केरल। तो पद्मनाभ स्वामी मंदिर किस राज्य में स्थित है बताइए। चलिए ऑप्शन नंबर डी केरल। ठीक है, तो पद्मनाभ स्वामी मंदिर केरल राज्य में स्थित है। जिनका भी आंसर इस क्वेश्चन के लिए ऑप्शन नंबर डी आ रहा है, वेरी गुड। चलिए देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न फ्रेंड्स कि ओमकारेश्वर मंदिर निम्न में से किस राज्य में स्थित है? तो महाराष्ट्र, हिमाचल प्रदेश, पश्चिम बंगाल या मध्य प्रदेश। तो ओमकारेश्वर मंदिर किस राज्य में स्थित है? Option number D Madhya Pradesh. तो ओमकारेश्वर मंदिर किस राज्य में स्थित है? तो ये मध्य प्रदेश राज्य में स्थित है। जिनका भी आंसर इस क्वेश्चन के लिए फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर डी आ रहा है, बिल्कुल सही उत्तर है उनका। ठीक है, चलिए तो ओमकारेश्वर मंदिर ये मध्य प्रदेश राज्य में स्थित है। चलिए हम देखते हैं इस क्लास का अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है फ्रेंड्स आपके सामने, विट्ठल मंदिर निम्न में से किस राज्य में स्थित है? चलिए कमेंट करिए। विट्ठल मंदिर, विट्ठल मंदिर कहाँ है? तमिलनाडु, महाराष्ट्र, कर्नाटक या तेलंगाना? बताइए। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी कर्नाटक। ओके, चलिए अगला प्रश्न है फ्रेंड्स कि विरूपाक्ष मंदिर निम्न में से किस राज्य में स्थित है? तो कर्नाटक, तेलंगाना, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश। चलिए फ्रेंड्स बताइए कि विरूपाक्ष मंदिर किस राज्य में स्थित है? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए कर्नाटक। ठीक है, चलिए तो विरूपाक्ष मंदिर कर्नाटक में स्थित है। चलिए अगला प्रश्न है कि जगन्नाथ मंदिर निम्न में से किस शहर में स्थित है? तो चेन्नई, पुरी, भुवनेश्वर या गुवाहाटी। चलिए फ्रेंड्स फटाफट से बताइए जगन्नाथ मंदिर किस शहर में है?
तो पुरी में है। कहाँ पर है? पुरी। चलिए अगला प्रश्न फ्रेंड्स कि त्र्यंबकेश्वर शिव मंदिर निम्न में से किस राज्य में स्थित है? तो महाराष्ट्र, सॉरी मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश। तो त्र्यंबकेश्वर शिव मंदिर, ठीक है फ्रेंड्स, तो बताइए त्र्यंबकेश्वर शिव मंदिर किस राज्य में स्थित है? चलिए इस क्वेश्चन का right answer friends option number B हो जाएगा, महाराष्ट्र। क्लियर, इनका भी आंसर इस क्वेश्चन में ऑप्शन नंबर बी आ रहा है, ठीक है, महाराष्ट्र बिल्कुल सही उत्तर है उनका। चलिए देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न फ्रेंड कि द्वारकाधीश मंदिर निम्न में से किस राज्य में स्थित है? तो हिमाचल प्रदेश, गुजरात, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश। बताइए द्वारकाधीश मंदिर किस राज्य में स्थित है, बताइए। ऑप्शन नंबर बी गुजरात, ठीक है, इनका भी आंसर ऑप्शन नंबर बी आ रहा है, बिल्कुल सही उत्तर है उनका गुजरात। चलिए अगला प्रश्न दिया गया फ्रेंड कि नीलकंठ महादेव मंदिर निम्न में से किस राज्य में स्थित है? मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश। बताइए नीलकंठ महादेव मंदिर। तो फ्रेंड्स नीलकंठ महादेव मंदिर किस राज्य में स्थित है, बताइए। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा option A, sorry option number C Uttarakhand. तो नीलकंठ महादेव मंदिर उत्तराखंड राज्य में स्थित है। क्लियर। चलिए अगला प्रश्न, रामेश्वर मंदिर निम्न में से किस राज्य में स्थित है? तमिलनाडु, महाराष्ट्र, कर्नाटक, तेलंगाना। चलिए फ्रेंड्स रामेश्वर मंदिर बताइए फ्रेंड्स, फटाफट से कमेंट करें। रामेश्वर मंदिर, तो रामेश्वर मंदिर है तमिलनाडु में। ओके, चलिए रामेश्वर मंदिर कहाँ पर? तमिलनाडु में है। चलिए अगला प्रश्न, गोमतेश्वर मंदिर किस राज्य में है? तो फ्रेंड्स याद रखना है कि भारत के कर्नाटक राज्य में, ठीक है ना, कर्नाटक राज्य में गोमे, आ, गोमतेश्वर मंदिर है। चलिए अगला प्रश्न है कि निम्न में से किस राज्य में स्थित है? तो कुछ मिसप्रिंट है फ्रेंड्स, यहाँ पे होना चाहिए था दक्षिणेश्वर काली मंदिर, दक्षिणेश्वर काली मंदिर। दक्षिणेश्वर काली मंदिर किस राज्य में स्थित है? तो ये आपको याद रखना है कि ये पश्चिम बंगाल में है। दक्षिणेश्वर काली मंदिर पश्चिम बंगाल राज्य में स्थित है। ठीक है, चलिए तो चलिए फ्रेंड्स आज की जो क्लास थी इसमें इतने क्वेश्चंस थे, तो आज की इस क्लास में इतना ही। आशा करेंगे फ्रेंड्स क्लास के क्वेश्चन आपको काफ़ी अच्छे लगे होंगे। चलिए फ्रेंड्स जिन भी लोगों ने क्लास को अपने लाइक नहीं किया है क्लास को लाइक कर दें। इसके अलावा फ्रेंड्स जिन भी लोगों ने क्लास को अपने शेयर नहीं किया है वो सब लोग क्लास को अपने शेयर करते हैं। तो प्लीज़ फ्रेंड्स सब लोग क्लास को लाइक और शेयर कर दीजिए। चलिए, तो मैं आपका फ्रेंड शिवम कुमार मिलता हूँ फ्रेंड्स आपसे आपकी नेक्स्ट क्लास में। तब तक के लिए आप सब लोग अपना ख्याल रखें, सेफ रहें, पढ़ाई करते रहें। Take care friends, bye bye.